नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
शुक्रवार को महावितरण के क्षेत्रीय कार्यालय में भारतीय samvidhan के उद्देश्यों का सामूहिक वाचन किया गया। महाप्रबंधक शरद दाहेदार ने काटोद रोड स्थित महावितरण कार्यालय में आयोजित भारतीय samvidhan के उद्देश्यों का सामूहिक वाचन समारोह की अध्यक्षता की। इस अवसर पर अधीक्षक अभियंता हरीश गजबे, अजय खोबरागड़े, सहायक महाप्रबंधक रुपेश देशमुख, प्रदीप सातपुते, कार्यकारी अभियंता समीर शेंद्रे, राजेंद्र गिरी, संयुक्त मुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी मधुसूदन मराठे, उपविधि अधिकारी डॉक्टर संदीप केने, वरिष्ठ प्रबंधक अशोक पोइनकर, प्रणाली विश्लेषक प्रवीण काटोले, प्रसन्न येलने, उपमुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी सचिन लहाने, कानूनी अधिकारी शैलेंद्र फुले, उप प्रबंधक सुनील धाकतोड़ और अन्य अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने भारतीय samvidhan के उद्देश्यों को पढ़कर samvidhan दिन मनाया। महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था द्वारा संचालित Central India Group of Institution Godhni में samvidhan दिवस कार्यक्रम मनाया गया। इस विशेष अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में Central India College of Law के director doctor S M Rajan उपस्थित थे। मुख्य अतिथि डॉक्टर राजन ने अपने भाषण में मुख्यतः रूप से उच्च शिक्षा की प्राप्ति को जीवन का उद्देश्य बताया और ये कहा कि महिलाओं को खासतौर से आगे आकर समाज में विशेष स्थान प्राप्त करना चाहिए। यही हमारे samvidhan का मुख्य उद्देश्य है। एक औरत घर, देश तथा विश्व का विकास कर सकती है। शिक्षा के साथ अपने अभिरुचियों को पीछे नहीं छोड़ना चाहिए। सेंट्रल इंडिया अध्यापक विद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर यास्मीन सिद्दीकी ने अपने भाषण में मूल्यों पर आधारित शिक्षा पर भर दिया। उन्होंने यह भी कहा कि samvidhan अधिकार न होते हुए कर्तव्य भी है। उन्होंने कहा कि व्यावसायिक ज्ञान पर अधिक जोर देने की जरूरत है। सेंट्रल इंडिया बीएड कॉलेज की प्राचार्य डॉक्टर स्वाति राउत ने samvidhan को समझने और शपथ लेकर एक अच्छे और सशक्त नागरिक बनने का आह्वान किया। साथ ही साथ samvidhan दिवस पर एक साथ आकर हमारे samvidhan के आदर्श को बचाए रखने का आह्वान भी उन्होंने किया। samvidhan दिवस के अवसर पर भाजपा पूर्व NAGPUR अनुसूचित जाति मोर्चा के अरविंद वानखेड़े की अध्यक्षता में पूर्व NAGPUR विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आंबेडकर चौक पर पूर्व NAGPUR विधायक कृष्णा खोपड़े के हस्ते भारत रत्न डॉक्टर भीमराव आंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर भाजपा प्रदेश महामंत्री धर्मपाल मेश्राम, नगर सेवक प्रदीप पोहाने, कांता रारोकर, अनिल गेंडरे, प्रमोद पेड़के, मंडल अध्यक्ष संजय अवसट, चंदन गोस्वामी, महेंद्र राउत, जेपी शर्मा, इंद्रजीत वासनिक, मनोज अग्रवाल, बाल्या रारोकर, सुधीर श्रीवास्तव, नरेश जुमानी, अविनाश ठोसर, प्रवीण कामड़े, अंकुश हुमने, कपिल मेश्राम, निरंजन दहिवले, नामदेव ठाकरे, विनोद बागड़े, मोनू सातपुते, विशाल कोल्हापुरे, आशीष मर्जीवे, दिनेश पटेल, बालू लाकड़े, ललित आमगे, रवि चौरे, धोसेवान गुरुजी, आशीष कनोजे, राहुल बेलेकर, आकाश घोड़ेसवार आदि उपस्थित थे। samvidhan दिवस के अवसर पर महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में संविधान की उद्देशिका का सामूहिक वाचन किया गया। सुबह 11 बजे अनुवाद एवं निर्वचन विद्यापीठ वाचस्पति भवन के प्रांगण में विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने संविधान की उद्देशिका का वाचन किया, जिसे तमाम उपस्थितों द्वारा दोहराया गया। इस अवसर पर कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने सभी को samvidhan दिवस पर शुभकामनाएं दी। कार्यक्रम में प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल और प्रोफेसर चंद्रकांत रागिट, शिक्षा विद्यापीठ के अधिष्ठाता प्रोफेसर मनोज कुमार, साहित्य विद्यापीठ के अधिष्ठाता प्रोफेसर अवधेश कुमार, संस्कृति विद्यापीठ के अधिष्ठाता professor Nripendra Prasad Modi, professor K K Singh, professor C N Tiwari, professor Anil Kumar Rai, professor Ravindra Borkar, doctor K Balraju, doctor Umesh Kumar Singh, सहायक कुलसचिव सुशील पखिड़े सहित शैक्षणिक एवं गैर अधिकारी कर्मचारी, शोधार्थी एवं विद्यार्थीगण बड़ी संख्या में उपस्थित थे। samvidhan दिवस के अवसर पर भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। समिति के सचिव नरेश जुम्मानी, उपाध्यक्ष मनोज अग्रवाल ने बाबा साहब की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। samvidhan दिवस 26 नवंबर को भारत गणतंत्र का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास बनकर तैयार हुआ था। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर के 125वें जयंती वर्ष के रूप में 26 नवंबर 2015 को पहली बार भारत सरकार द्वारा samvidhan दिवस संपूर्ण भारत में मनाया गया और तब से हर साल पूरे देश में samvidhan दिवस मनाया जा रहा है। इससे पहले इस अवसर को राष्ट्रीय कानून दिवस के रूप में मनाया जाता था। इस अवसर पर सुरेश गुरिया, मुकेश भावनानी आदि मान्यवर उपस्थित थे।
भारतीय नागरिक के लिए हर साल 26 नवंबर का दिन बेहद खास होता है। दरअसल यही वह दिन है जब देश की संविधान सभा ने मौजूदा संविधान को विधिवत रूप से अपनाया था। हालांकि इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। वर्ष 2015 में संविधान के निर्माता डॉक्टर आम्बेडकर के 125वें जयंती वर्ष के रूप में 26 नवंबर को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने इस दिवस को samvidhan दिवस के रूप में मनाने के केंद्र सरकार के फैसले को अधिसूचित किया गया था। संवैधानिक मूल्यों के प्रति नागरिकों में सम्मान की भावना को बढ़ावा देने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में सादगी से samvidhan दिवस मनाया गया। कक्षा पांचवीं से दसवीं तक के विद्यार्थी सहभागी हुए। स्कूली विद्यार्थियों ने उद्देशिका पढ़ी एवं संविधान के निर्माता डॉक्टर आम्बेडकर को नमन किया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने बाबा साहब की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित किया एवं विद्यार्थियों की भागीदारिता की सराहना की। भारतीय संविधान पर निबंध भी लिखे गए। घोषवाक्य स्पर्धा में सक्रिय भागीदारी निभाई गई। भारतीय संविधान विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है, जिसे तैयार करने में 2 वर्ष 11 माह 19 दिन लगे थे।
ग्रामीण विकास मंत्रालय और महाराष्ट्र राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था के अंतर्गत दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना कार्यालय में 26 नवंबर को लोणारा परिसर में samvidhan दिवस हर्षोल्लास से मनाया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि डॉक्टर अनिस अहमद, पूर्व कैबिनेट मंत्री तुषार मेश्राम, निदेशक DDUGKY doctor S M Rajan, निदेशक लॉ कॉलेज मदन कदवे, प्राचार्य Central India Institute of Pharmacy Swati Bodhankar, प्राचार्य Central India College of Pharmacy Sagar Thakare, principal Institute of Pharmacy doctor Swati Raut, प्राचार्य Central India College of Education doctor Seema Chikhale, प्राचार्य Central India Women's College of Education और doctor Yasmin Siddiqui, principal Central India अध्यापक कॉलेज प्रमुख के रूप से उपस्थित थे। महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था ने ग्रामीण युवाओं के लिए कौशल विकास, ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत स्वास्थ्य देखभाल, खुदरा क्षेत्र और आतिथ्य क्षेत्र के तहत विदर्भ, Nagpur, वर्धा, अमरावती, गोंदिया और चंद्रपुर के ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित उम्मीदवारों को प्रशिक्षित किया था। इस योजना के तहत विभिन्न उपक्रमों द्वारा प्रशिक्षुओं को व्यक्तिगत विकास के अवसर पर प्रदान किए जाते हैं। डॉक्टर अनिस अहमद ने कार्यक्रम आयोजित करने के लिए छात्रों की प्रशंसा और सराहना की। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के संविधान को अंगीकार करने की बहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर संविधान की प्रस्तावना को पढ़ा, जिसका सीधा प्रसारण वेब, सोशल मीडिया और टेलीविजन पर किया गया। मध्य रेल के अपर महाप्रबंधक बी के दादा भोए की अध्यक्षता में मध्य रेल के प्रधान विभागाध्यक्ष और अन्य अधिकारी आज छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई में वेब, सोशल मीडिया एवं टेलीविजन के माध्यम से samvidhan दिवस के अवसर पर प्रस्तावना पढ़ने में शामिल हुए। इस तरह की गतिविधियां Nagpur मंडल के मंडल मुख्यालय में आयोजित की गई। Nagpur मंडल के अपर मंडल रेल प्रबंधक जय सिंह एवं पीएस खैरकर और सभी शाखा अधिकारियों और अन्य अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ samvidhan दिवस पर डीआरएम कार्यालय में प्रस्तावना पढ़ने में शामिल हुए। पवित्र दीक्षा भूमि में परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति दीक्षा भूमि Nagpur और अखिल भारतीय धम्म सेना की तरफ से samvidhan दिन के उपलक्ष्य में शुक्रवार सुबह 11 बजे परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति के अध्यक्ष धम्म सेना नायक भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश ससाई व बीस भंतेगण समेत दीक्षा भूमि पहुंचे। कार्यक्रम की शुरुआत में परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति के अध्यक्ष भदंत ससाई जी, महासचिव सुधीर फुलझेले, एन आर सुटे, विलास गजघाटे, प्राचार्य Shrimati doctor Mehre, doctor A Joshi, doctor Baba Saheb Ambedkar college के प्राध्यापक, कर्मचारी, भिक्षु, भिक्षुणी, उपासक, उपासिका ने संविधान निर्माता परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले को माल्यार्पण किया। सभी लोगों ने परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की जय जयकार की और भीम गीत का गायन किया तथा तथागत भगवान बुद्ध के पुतले के पास जाकर पुष्प व माल्यार्पण करके सभी ने मिलकर पंचशील ग्रहण किया।
उसके बाद डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर धम्म दीक्षा स्तूप के अंदर में जाकर परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पवित्र अस्थि के दर्शन किए गए और तीन बार त्रिशरण बोलकर प्रदर्शना लगाई और भगवान बुद्ध के प्रतिमा के पास पंचशील व पूजा वंदना करके सभी ने दीक्षा भूमि के प्रांगण में स्थित संविधान के स्तंभ के सामने संविधान के प्रस्तावना का पठन व शपथ लिया और कार्यक्रम का समारोप किया गया। अखिल भारतीय धम्मसेना भिक्षु भिक्षुणी महासंघा की ओर से संविधान दिन के उपलक्ष्य में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे स्थित संविधान निर्माता भारत रत्न परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले को माल्यार्पण किया गया। बुद्धगया महाबोधि महाविहार आंदोलन के प्रणेते धम्म सेना नायक भदंत आर्य नागार्जुन सुरई ससाई व भिक्षु भिक्षुणी संघ की ओर से शुक्रवार सुबह 11 बजे अभिवादन किया गया। भदंत ससाई जी द्वारा उपस्थित उपासक उपासिकाओं को त्रिशरण, पंचशील, उसी प्रकार बुद्ध वंदना, धम्म वंदना, संघ वंदना दी गई और भारतीय संविधान के प्रस्तावना का पठन किया गया व शपथ ली गई व भीमगीत का गायन किया गया। महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन संघर्ष पर संक्षिप्त में प्रवचन दिया गया। उसके बाद कार्यक्रम का समारोप किया गया। कार्यक्रम में भंते नागसेन, धम्म विजय, धम्मपाल, शीशपाल, नागानंद, महानाग, धम्मबोधि, भिक्षुनी संघशीला, रवि मेंढे, शैलेश सवाईतुल, अशोक गोवर्धन, दादू डोंगरे, मितांश सवाईतुल, आशु सोनारे, राहुल वानखेड़े, प्रशांत चौहान, आकाश रंगारी, वीरेंद्र गजभिये, अमन धनवटे, विशाल गोंडाने, नितेश मेश्राम, ज्योतना वानखेड़े, श्रेया वानखेड़े, ऐश्वर्या वानखेड़े, रजान वानखेड़े, रेखा निकोसे, इंदुरकर, रत्नमाला कराडे, आशा खोबरागड़े, रंजना मेश्राम, रेखा रामटेके, शोभा उके, पाटिल, गायत्री अंबादे, कला वालेदे और बड़ी संख्या में उपासक उपासिकाएं उपस्थित थे।
अखिल भारतीय धम्म सेना की ओर से संविधान दिन के उपलक्ष्य में संविधान चौक में भारतीय संविधान के शिल्पकार भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के पुतले का पुष्पमाला अर्पण कर बोधगया महाबोधि महाविहार मुक्ति आंदोलन के प्रणेता धम्मसेना नायक परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर स्मारक समिति दीक्षा भूमि के अध्यक्ष भदंत आर्य नागार्जुन सुरई ससाई व भिक्षु भिक्षुणी संघ की ओर से शुक्रवार सुबह साढ़े आठ बजे अभिवादन करके किया गया तथा भारतीय संविधान के प्रस्तावना का पठन व शपथ ली गई। प्रथम भदंत ससाई ने उपस्थित उपासक उपासिकाओं को त्रिशरण पंचशील, वैसे ही बुद्धवंदना, धम्मवंदना, संघवंदना ली और भीमगीत का गायन किया गया। महामानव डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के जीवन संघर्ष पर थोड़ा प्रवचन दिया और कार्यक्रम का समारोप किया गया। कार्यक्रम में भंते नागसेन धम्म विजय, धम्मपाल शीलपाल, नागानंद महानाग, धम्मबोधि भिक्षुणी संघशिला, रवि मेंढे, शैलेश सवाईतुल, अशोक गोवर्धन, दादू डोंगरे, मितांश सवाईतुल, आशु सोनारे, राहुल वानखेड़े, प्रशांत चौहान, आकाश रंगारी, वीरेंद्र गजभिये, अमन धनवटे, रेखा निकोसे, कला वालदे और बड़ी संख्या में उपासक उपासिकाएं उपस्थित थे।
दयानंद आर्य कन्या विद्यालय व कनिष्ठ महाविद्यालय में संविधान निर्माताओं को श्रद्धा सुमन अर्पित कर संविधान के प्रति निष्ठा व आस्था के आह्वान के साथ संविधान दिन मनाया गया। कार्यक्रम के प्रारंभ में राजनीतिज्ञ शास्त्र की प्राध्यापिका संगीता ज्ञानचंदानी ने संविधान के मूल्यों तथा भारतीय संविधान के रोचक प्रसंगों के संबंध में छात्राओं को विस्तार से जानकारी दी। अधिकारों के साथ छात्राएं अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूरी ईमानदारी के साथ करें, यह उद्गार प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने व्यक्त किए। विभिन्न उदाहरणों द्वारा उन्होंने छात्राओं को संविधान का पठन पाठन करने तथा संविधान में निहित तथ्यों तथा आदर्शों को जीवन में आत्मसात कर विकास के पथ पर अग्रसर होने का आह्वान किया। कार्यक्रम के अंत में प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने छात्राओं को संविधान की प्रस्तावना का वाचन कराया। आर्य विद्या सभा के अध्यक्ष अशोक कृपलानी, सचिव राजेश लालवानी, इंचार्ज वेद प्रकाश आर्य तथा सभी पदाधिकारी गणों ने संविधान दिवस पर सभी को शुभकामनाएं दी। रोग निदान शिविर का उद्घाटन मरकजी जमीअल अहले हदीस हिंद के अध्यक्ष मौलाना असगर अली इमाम मेहंदी ने जनाब वकील परवेज की मौजूदगी में किया। मुख्य अतिथि क्रिसेंट नर्सिंग होम में हार्ट विशेषज्ञ डॉक्टर अजीज खान, हड्डी विशेषज्ञ डॉक्टर फैजल, त्वचा विशेषज्ञ डॉक्टर रिजवान उल हक, हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर तारिक, आंखों के विशेषज्ञ डॉक्टर शादाब, मनपा के चिकित्सक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर जोशी, पुलिस निरीक्षक ठाकरे, मनपा के यूनानी मेडिकल अफसर doctor Khwaja, Maharashtra state Waqf board के पूर्व सदस्य एडवोकेट आसिफ कुरैशी, पूर्व नगरसेवक बंडू राउत, नगरसेवक जुल्फेकार अहमद भुट्टो, मनपा के यूनानी मेडिकल अफसर doctor Atiq Khan, advocate Rahmat Ali, Ahmad Bhutto, Hafiz Ashraf, Appa Mohite, doctor Arif Khan, Abdul Sattar, Dheeraj Chauhan आदि मान्यवर अतिथि के तौर पर उपस्थित थे। ताजाबाद शरीफ यासीन प्लॉट ताज सरवर मस्जिद और तोहिद नगर मस्जिद के पास नगर कांग्रेस कमेटी महासचिव नियामत खान, ताजी नगर कांग्रेस कमेटी सचिव इसहाक मंसूरी के सौजन्य से निःशुल्क ऑनलाइन मतदाता पंजीयन शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें भारी संख्या में नागरिकों ने अपने नाम ऑनलाइन दर्ज कराकर लाभ लिया। इस अवसर पर राजू बेसा, बंटी रिजवान बैग, शेख इमरान, अब्दुल सईद, मोहम्मद असद, इम्मू भाई, वकील भाई, खिजमत ऑनलाइन सेवा के सैयद जाकिर अली आदि मान्यवर प्रमुखता से उपस्थित थे। अकादमिक आदान प्रदान के लिए महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा का बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय सांची के बीच अकादमिक गतिविधियों के संबंध में एक समझौता ज्ञापन किया गया। इस समझौता ज्ञापन पर हिंदी विश्वविद्यालय की ओर से कुलसचिव कादर नवाज खान तथा बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय सांची की ओर से कुलसचिव अलकेश चतुर्वेदी ने हस्ताक्षर किए। इस समझौता ज्ञापन के तहत दोनों विश्वविद्यालयों में अकादमिक आदान प्रदान किया जाएगा। विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन स्थित संवाद कक्ष में 25 नवंबर को आयोजित एक समारोह में हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल और बौद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय सांची की कुलपति प्रोफेसर नीरजा एस गुप्ता उपस्थित थी। समझौता ज्ञापन के तहत दोनों विश्वविद्यालयों के बीच शिक्षकों का आदान प्रदान, शिक्षण, अनुसंधान और विकास में सहयोग, अकादमिक सामग्री एवं प्रकाशनों का आदान प्रदान, संयुक्त अनुसंधान, व्याख्यानों, कार्यशालाओं का आयोजन किया जाएगा। दोनों विश्वविद्यालय विद्यार्थियों का भी आदान प्रदान करेंगे। विश्वविद्यालयों के द्वारा समय समय पर प्लेसमेंट अभियान और कौशल विकास कार्यक्रम चलाए जाएंगे। इस समझौता ज्ञापन के अनुसार दोनों विश्वविद्यालय उद्यमिता संबंधी जानकारी भी साझा करेंगे। संयुक्त रूप से उद्यमिता कार्यशालाएं आयोजित करेंगे और शोध तथा शैक्षणिक कार्यक्रमों की सूचनाओं का आदान प्रदान करेंगे। यह समझौता ज्ञापन आगामी पाँच वर्ष के लिए लागू रहेगा।
जमीयत उलेमा जिला NAGPUR का चुनाव मुंबई से आए चुनाव निरीक्षक के नेतृत्व में दफ्तर जमीयत उलेमा तकिया महबूब शाह ग्राउंड में जमीयत उलेमा की आम सभा में चुनाव संपन्न हुआ, जिसमें मुंबई से आए चुनाव निरीक्षक मौलाना इश्तियाक अहमद, उपाध्यक्ष जमीयत उलेमा महाराष्ट्र, मुफ्ती हफीजुल्लाह सेक्रेटरी मुंबई के नेतृत्व में चुनाव हुआ, जिसमें जमीयत उलेमा जिला अध्यक्ष मौलाना हाफिज मसूद अहमद हुसामी, उपाध्यक्ष कारी मोहम्मद साबिर, ताजमुल हुसैन खान और मुफ्ती अकरम, सह सचिव जावेद अख्तर, कोषाध्यक्ष मोहम्मद शरीफ अंसारी, सचिव मोहम्मद असलम अंसारी, अब्दुल अलीम खान, अतीक कुरैशी, हाफिज मजहर हुसैन कामठी, एजाज अहमद, मोहम्मद मुश्ताक अंसारी, हाजी मुर्तजा, सैयद डॉक्टर सरफराज अहमद, अब्दुल बारी पटेल, महबूब उन नबी खान, मौलाना मोहम्मद इम्तियाज थे। इस अवसर पर मोहम्मद जैद अंसारी, मोहम्मद अशफाक बाबा, शोएब खान, मौलाना कबीर, मौलाना मुमताज, अमजद खान, अख्तर अंसारी, इम्तियाज राजू, जावेद अकील, जुबैर कबीर बंटी, मोहम्मद मुश्ताक, इलियास अंसारी, शहबाज अख्तर, इरशाद पप्पी, मोहम्मद शहजाद आदि उपस्थित थे। NAGPUR की उभरती हुई एक्ट्रेस व मॉडल उषा आमेसर फिल्म इंडस्ट्री में NAGPUR का नाम रोशन कर रही है। उनके अभिनय को देखते हुए शहर के एक प्रतिष्ठित न्यूज चैनल और रेलवे टीम के आनंद राज आनंद फ्रेंड्स म्यूजिक हंगामा ने Seva Sadan Chowk Mohammad Rafi academy culture memorial hall Nagpur में उषा आमेसर को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। कार्यक्रम में संचालक आनंद राज आनंद, एम के कादर और जीनत कादर प्रमुख रूप से उपस्थित थे। कार्यक्रम में गायकों ने मधुर गीत गाकर समा बांधा। फ्रेंड्स म्यूजिक हंगामा की ओर से संबंधित चैनल के पांच रिपोर्टरों को भी सम्मानित किया गया, जिसमें नरखेड प्रतिनिधि सुनील बडोले नरखेड, अचलपुर प्रतिनिधि सैयद हुसैन, सिरसगांव प्रतिनिधि आदिल खान, कंठी प्रतिनिधि सुजात कुरैशी, NAGPUR प्रतिनिधि तबस्सुम सैयद, रियाज शेख का समावेश रहा। अभिनेत्री को सभी ने शुभकामनाएं दी।
ख्वानकाहे हमीदिया की जानिब से चार दिवसीय आयोजन में शामिल होने के लिए औरंगाबाद से पीर साहब सैयद जाकिर अली शाह के नगर आगमन पर बड़े गर्मजोशी से उनका इस्तिकबाल किया गया। उल्लेखनीय है कि पीर जाकिर अली शाह साहब के देश भर में लाखों अनुयायी हैं। उनके आगमन पर NAGPUR जिले में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। ताजबाग, हसनबाग, पाटन सावंगी, सावनेर और हैदराबाद में उनके कार्यक्रम हैं, जिसमें वे धर्म, आध्यात्मिक, सामाजिक सद्भाव और मानवता के विभिन्न विषयों पर अपनी ओजस्वी वाणी से प्रवचन देंगे। ताजबाग में आयोजित तालीमात समारोह में सैयद जाकिर अली शाह साहब ने कहा कि ईश्वर की विभिन्न रचनाओं में सबसे बेहतर रचना मानव जाति की है, जिसे सर्वश्रेष्ठ रचना की उपमा दी गई है। इस उपमा की गरिमा को हम भंग करते हुए दुनिया की मालो दौलत कमाने में हम इतने व्यस्त हो गए हैं कि इबादत तो दूर की बात, एहतराम इंसानियत भी भूल चुके हैं। सामाजिक दायित्व का निर्वहन भी हम अक्सर नहीं कर रहे हैं। यही वजह है कि ईश्वरीय प्रलय आता है तो हम बेबस हो जाते हैं और हमारे बचाव के लिए कुछ नहीं कर पाते। पाटन सावंगी में आयोजित तालीमात समारोह में इसी बात को आगे बढ़ाते हुए समाजवलंबियों को बौद्धिक रूप से झंझोड़ते हुए उन्होंने कहा कि हर प्राकृतिक नैसर्गिक चीजों का दहन इंसान कर रहा है। आर्य विद्या सभा एवं दयानंद आर्य कन्या विद्यालय के संस्थापक सदस्य स्वर्गीय दादा संगतराम आर्य के तेईसवें पुण्य स्मरण दिवस पर यज्ञ हवन द्वारा श्रद्धा सुमन अर्पित कर भावपूर्ण नमन किया गया। आर्य विद्या सभा के इंचार्ज दादा वेद प्रकाश आर्य व उनके पुत्र अभिषेक आर्य यज्ञ हवन में सहभागी हुए। मुझे मेरे मालिक ने बहुत कुछ दिया है, इस सुंदर भजन द्वारा उस कर्मठ व्यक्ति के कर्मों एवं समर्पण भाव का स्मरण किया गया। प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने अपने उद्गार व्यक्त करते हुए कहा कि ऐसे महानुभावों के पद चिन्हों पर चलकर व भाव समर्पण अपनाकर ही उनकी पुण्यतिथि मनाने को सार्थक किया जा सकता है। दादा संगतराम आर्य द्वारा दिए समयानुकूल मार्गदर्शन व कर्तव्य परायणता का संकल्प लेकर शांति पाठ से पुण्यतिथि कार्यक्रम का समापन हुआ। राज्य सरकार द्वारा NAGPUR में होने वाले शीतकालीन अधिवेशन को मुंबई में स्थानांतरित कराने का फैसला कैबिनेट के बैठक में लिया गया। इस पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के शहर उपाध्यक्ष जुल्फिकार अहमद शानू ने राज्य के मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर तीव्र विरोध जताया। अहमद ने आरोप लगाया कि NAGPUR अधिवेशन को मुंबई में कराने के फैसले से NAGPUR करार की धज्जियां उड़ाने का कार्य राज्य की तिघाड़ी सरकार बार-बार कर रही है। ये विदर्भ के साथ सरासर अन्याय है। सरकार की विदर्भ विरोधी नीतियों के कारण बार-बार विदर्भ पर अन्याय और जुल्म हो रहा है। अहमद ने कहा कि सरकार बनने के बाद पहला अधिवेशन छोड़ दिया जाए तो NAGPUR में कोई अधिवेशन ही नहीं हुआ है। बार-बार कोरोना का बहाना कर अधिवेशन मुंबई में आयोजित किया जा रहा है, जबकि मुंबई की बजाय NAGPUR में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या काफी कम है। विदर्भ की कई समस्याएं लंबित होने के बावजूद राज्य सरकार अधिवेशन लेने में टालमटोल कर रही है। चाहे किसानों की समस्या हो, एसटी कर्मचारियों की समस्या हो, दिव्यांग, आंगनवाड़ी, युवाओं व महिलाओं की समस्या हो, राज्य सरकार ने किसी मुद्दे पर ठोस काम नहीं किया है और इन मुद्दों को नजरअंदाज कर सरकार समस्याओं से छुटकारा पाने की कोशिश कर रही है।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।